Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम लोग human anatomy and physiology का चैप्टर नंबर थर्ड का लेक्चर नंबर फोर, और ये इस चैप्टर का लास्ट लेक्चर है, ठीक है ना, जिसके अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं nervous tissues के बारे में, है ना। इसके बारे में काफी सारी बातें कुछ जानते हो, लेकिन क्योंकि हमें डिप्लोमा कोर्स है, थोड़ी सी बातें कुछ एक्स्ट्रा समझेंगे, ठीक है। दो बातें नर्व, नर्वस टिश्यू में हम लोग न्यूरॉन के बारे में सब लोग जानते हैं, ठीक है ना। तो आओ देखते हैं फटाफट क्या होता है नर्वस टिश्यू। तो हम सबको पता है हमारे बॉडी में नर्वस सिस्टम पाया जाता है, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड से मिलकर जो बना रहता है, ठीक है ना। उसमें नर्वस सिस्टम के दो पार्ट होते हैं, एक सेंट्रल नर्वस सिस्टम होता है, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम होता है, ठीक है। तो फिलहाल वो जो पूरा नर्वस सिस्टम है उन बना किससे हुआ है, वो नर्वस टिश्यू से बना हुआ है। हमारी बॉडी का पूरा नर्वस सिस्टम, उनके अंदर क्या पाए जाते हैं, नर्वस टिश्यू। अब जो नर्वस टिश्यू है, टिश्यू किसके बने होते हैं, टिश्यू बने होते हैं सेल के। टिश्यू किससे बने होते हैं, सेल से मिलकर बने होते हैं। अब क्या कह रहा है, नर्वस टिश्यू, नर्वस टिश्यू क्या हो गया, nervous tissue consist of first neuron, किससे बना होता है ये, न्यूरॉन से, जिनको हम नर्व सेल भी कहते हैं, which consist of cell body, जिसके पास सेल बॉडी होती है, एंड प्रोसेसेस। यहां पर जो प्रोसेसेस है, इस प्रोसेसेस का मतलब है, है ना, कोई चीज होती है, उस चीज से कोई चीज निकल रही होती है, तो इस निकलती हुई चीज को हम लोग इंग्लिश में क्या बोलते हैं, प्रोसेसेस। यानी कि हम कह सकते हैं उससे कोई चीज निकल रही है, उसके उभार, ठीक है ना। तो ये प्रोसेसेस, ठीक है ना, ये जब बोन वाले चैप्टर पढ़ेंगे तो वहां पे काफी सारे वर्ड आएंगे प्रोसेसेस करके। तो क्या कह रहा है, नर्वस टिश्यू कंसिस्ट होता है, उसका न्यूरॉन होता है, नर्व सेल्स होता है, जिसके और साथ में क्या पाई जाती है, जो न्यूरॉन्स होते हैं उनके अंदर सेल बॉडी होती है, and processes extending from cell body one to multiple dendrites and a single axon, ठीक है ना। अब इसके बारे में डिटेल समझेंगे हम लोग क्या कहना चाहता है, और उससे कुछ प्रोसेस निकली होती है। यानी कि अभी यहां पर क्या, हमको छोटा सा स्ट्रक्चर अगर बना लें हम लोग न्यूरॉन का, तो देखो क्या होता है, हम सबको पता है न्यूरॉन कुछ इस टाइप से होते हैं, है ना। तो क्या रहता है, एक तो सेल बॉडी, यार मेन क्या हो गया, सेल बॉडी हो गई, इससे निकलती हुई कुछ चीजें होती हैं, एक्सॉन और डेंड्राइट्स वगैरह रहती हैं, तो उसी के बारे में बात कर रहा है। नर्वस टिश्यू, इसके अंदर न्यूरॉन्स होते हैं, न्यूरॉन्स के अंदर सेल बॉडी होती है, और उसके साथ कुछ प्रोसेस क्या करती है, एक्सटेंड करती है फ्रॉम सेल बॉडी से, सेल बॉडी से कुछ चीजें निकलती हुई होती हैं। एंड दूसरी चीज क्या पाई जाती है, नर्वस टिश्यू, दो सेल्स पाए जाते हैं नर्वस टिश्यू के अंदर, एक न्यूरॉन जिसके बारे में बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है ना। दूसरी चीज है न्यूरोग्लिया, इसके बारे में क्लास इलेवन से पढ़ा होगा लेकिन याद नहीं होगा, ठीक है। फिर बता रहा हूं मैं, न्यूरॉन के अलावा एक सेल और पाया जाता है नर्वस टिश्यू के अंदर, वो कौन सा होता है, न्यूरोग्लिया सेल्स होते हैं। ये क्या काम करते हैं, इनका मेन काम होता है इन न्यूरॉन्स को प्रोटेक्ट करना और नरिश करना, यानी कि न्यूरॉन को खिलाते पिलाते रहना, ठीक है, और इनको प्रोटेक्शन देना। तो न्यूरोग्लिया सेल्स होते हैं। अब which do not generate और कंडक्ट नर्व इंपल्स, ये नर्व इंपल्स तो जनरेट नहीं करती हैं, but have other important supporting function, but इसके दूसरे सपोर्टिंग फंक्शन होते हैं, ये सपोर्ट करता है हर तरीके से किसको, न्यूरॉन को। अब क्या कह रहा है, ठीक है, कह रहा है इवन दो न्यूरोग्लिया, ग्लिया मतलब होता है ग्लू, ठीक है, do not generate और conduct nerve impulses, these cells do have many important supporting functions. ठीक है, ये भले ही नर्व को जनरेट नहीं करता, कंडक्ट नहीं करता है नर्व इंपल्स को, लेकिन बहुत सारे इसके सपोर्टिव फंक्शन होते हैं। वही ऊपर वाली लाइन यहाँ पे रिपीट हो गई है। अब जरा हम यहाँ पे बात को समझते हैं कि एक्चुअली सीन क्या है। जो <coughs> न्यूरोग्लिया है, यहाँ पे ग्लू, पुराने टाइम पे क्या समझा जाता था कि जो ये न्यूरोग्लिया सेल्स है ना, ये न्यूरॉन्स को चिपका के रखते हैं, होल्ड करके रखने में मदद करते हैं। कौन? न्यूरोग्लिया। उस समय इतना एडवांसमेंट नहीं था, लेकिन बाद में समझ में आया ये इसको चिपका के तो नहीं रखते हैं, लेकिन सपोर्टिंग का काम करते हैं। लेकिन पहले इसका नाम पड़ चुका था क्या, न्यूरोग्लिया। अब ये न्यूरोग्लिया सेल्स क्या होते हैं और डिटेल में समझेंगे हम इनको आगे। अब दो सेल्स हमने देखा कि नर्वस टिश्यू के अंदर दो टाइप के सेल पाए जाते हैं, न्यूरॉन्स और न्यूरोग्लिया। तो सबसे पहले हम ले लेंगे क्या, अपना न्यूरॉन को पकड़ लेते हैं, ठीक है। तो न्यूरो, न्यूरो का मतलब क्या होता है, नर्व होता है, और नर्व सेल्स, न्यूरॉन को हम लोग नर्व सेल्स भी कहते हैं, are sensitive to various stimuli. ये सेंसिटिव होते हैं बहुत सारे स्टिमुलाई, जैसे कि तेज धूप होगी तो आंखें छोटी हो जाती हैं, गर्म चीज को छू लो तो हाथ पीछे हटता है, ये सब क्या है, स्टिमुलाई, ठीक है ना। यानी कि कोई चीज जो हमको मूवमेंट करने को मजबूर कर दे, तेज धूप में निकल के जाओ आंखें अपने आप कम होती हैं, गर्म चीज को छुओ हाथ अपने आप पीछे हटता है। तो जो चीजें हमको मोशन करने में, हमको कुछ काम करने के लिए मजबूर करती हैं, उनको हम लोग क्या कहते हैं, स्टिमुलाई। क्या कहते हैं उसको हम लोग, स्टिमुलाई। तो ये जो स्टिमुलाई है, इस स्टिमुलाई को कैच कौन करता है, ये न्यूरॉन्स कैच करते हैं। यानी कि गर्म हीट को छुआ तो किसने रिसीव किया कि हाँ भाई गर्मी लग रही है, हाथ हटा लो वरना हाथ जल जाएगा। ये काम कौन करते हैं, न्यूरॉन, ठीक है ना। इसीलिए कहा गया ये सेंसिटिव होते हैं टू वेरियस स्टिमुलाई, अलग अलग तरह के स्टिमुलाई के लिए सेंसिटिव होते हैं। They convert stimuli into electrical signal. जो मेरे हाथ ने गर्म छुआ यहां पर, वो जो गर्मी जो हीट लगी यहां पर, ठीक है, अच्छा हीट लगी तो मेरा यहां पे सेल डैमेज हो सकता है, बॉडी डैमेज होगी। तो वो जो हीट है ना, हीट के रूप में ना जाकर के इलेक्ट्रिकल सिग्नल में वो जो स्टिमुलाई था हीट, वो किसमें कन्वर्ट होता है, इलेक्ट्रिकल सिग्नल में, ठीक है। न्यूरॉन्स के अंदर इलेक्ट्रिकल सिग्नल के रूप में कहानी चलती है, यानी कि जो इंपल्स होता है हमारा वो इलेक्ट्रिकल सिग्नल के रूप में चलता है। समझेंगे इसे जब आ, उसमें आ जाओगे, सेकंड ईयर में आ जाओगे, तो पूरी डिटेल में इसका कंडक्शन समझाया कोर्स में अपने, ठीक है, न्यूरो ह्यूमोरल ट्रांसमिशन करके, वहां हम इसको डिटेल में समझेंगे। फिलहाल इतना याद रखो कि नर्व इंपल्स के अंदर एक बिजली पैदा होती है, मिली वोल्ट में रहती है, बहुत ज्यादा कम मिली वोल्ट में होता है, ठीक है। तो वो सिग्नल क्रिएट होता है, और वो जो सिग्नल क्रिएट होता है बिजली, इलेक्ट्रिकल सिग्नल, उसी को हम लोग नर्व का एक्शन पोटेंशियल कहते हैं। इसी एक्शन पोटेंशियल को हम लोग नर्व इंपल्स कह लें या नर्व के सिग्नल कह लें, ठीक है। ये जो एक्शन पोटेंशियल है इसी को हम लोग क्या कहते हैं, नर्व इंपल्सेस।
And conduct these action potential, और इस इंपल्स को, इस सिग्नल को कंडक्ट करते हैं आगे ले जाकर to other neurons, to muscles, tissue और टू ग्लैंड। अब यही जो सिग्नल है जो यहाँ क्रिएट हो गया है, ये सिग्नल कहाँ जाएगा? किसी दूसरे न्यूरॉन के पास, न्यूरॉन से न्यूरॉन के पास जा सकता है, न्यूरॉन से किसी दूसरे मसल के पास जा सकता है, या किसी ग्लैंड के पास जा सकता है। डिपेंड करेगा कि वो सिग्नल कहाँ के लिए बना है या कहाँ जाने के लिए वो क्रिएट हुआ है। बात समझ में आ रही है? क्लियर है? जैसे कि मान लो क्या है, अगर भूख लगती है तो यहाँ से सिग्नल क्रिएट होता है, कहाँ जाता है? पेट में जाता है, जलन मचती है पेट में। तो ये कहाँ का सिग्नल कहाँ जा रहा है वो डिपेंड करेगा। तो सिग्नल सारे कैसे होते हैं? इलेक्ट्रिकल होते हैं। क्लियर है बातें? अब ये न्यूरॉन्स पाए कहाँ जाते हैं? लोकेशन की बात करें तो नर्वस सिस्टम में पाए जाते हैं। फंक्शन की बात करें इसकी तो exhibit sensitivity to various types of stimuli. इनके पास सेंसिटिविटी होती है, सेंस करने की क्षमता होती है अलग अलग तरह के स्टिमुलाई को, है ना। सॉफ्ट चीज को छुओ तो बड़ा मजा आता है, गर्म चीज को छू लो तो हाथ पीछे खींचते हैं हम लोग। तो अलग अलग तरह की सेंसिटिविटी को सेंस कर सकता है ये, ठीक है। Converts stimuli into nerve impulse, जो भी स्टिमुलाई होती हैं उसको नर्व इंपल्स में कन्वर्ट कर देता है, यानी कि एक्शन पोटेंशियल में कन्वर्ट कर देगा। किसी सॉफ्ट चीज को छूते हो तो बड़ा मजा आता है, तो हमारा हाथ हटने का मन नहीं करता, बॉडी को बड़ा अच्छा लग रहा होता है ना। किसी गर्म चीज को छू लेते तो हाथ पीछे खींच लेता है। तो स्टिमुलाई जो है, जो हमको क्या करे, जैसे मैंने यहाँ पे कहा था अभी कि हमको मोशन मूव करने में मजबूर करे, जरूरी नहीं है कि वो हमको मूव ही करा दे। अब स्टिमुलाई एक ऐसा भी हो सकता है कि अच्छा लग रहा है, हाथ नहीं हटा रहे हैं, तो वो स्टिमुलाई हमको मूव कराने के लिए मजबूर नहीं कर रहा है, ठीक है ना। तो वहां से हमारे पास कोई इस टाइप का सिग्नल नहीं जा रहा, लेकिन हाँ गुड फीलिंग्स आ रही हैं। Conduct nerve impulses to other neurons, muscle fibre और ग्लैंड, ठीक है ना। इसका फंक्शन क्या होता है? स्टिमुलाई को सिग्नल में कन्वर्ट करना, और वो सिग्नल जाता है किसी दूसरे न्यूरॉन के पास जा सकता है, मसल फाइबर के पास जा सकता है और ग्लैंड्स के पास जा सकता है, ठीक है। तो बचपन से हम लोग इसका एक स्ट्रक्चर देखते हुए आ रहे हैं, एक स्ट्रक्चर पढ़ते हुए आ रहे हैं। आओ देखें जरा, parts of neuron with function, ठीक है ना। अगर दो या तीन नंबर में क्वेश्चन आता है तो सीधा यहां से उठा करके इतना लिखेंगे और ये डायग्राम बना देंगे, ठीक है। काफी है, सफिशिएंट है, हमको बहुत अच्छे से पता है इसके कितने पार्ट होते हैं। डेंड्राइट होता है ये, ठीक है, सेल बॉडी होती है, ठीक है। मेन सबसे पहले क्या आती है? सेल बॉडी। ये वाला पार्ट जो है ये क्या है? सेल बॉडी होती है, ठीक है ना। इससे क्या निकले हुए हैं? ये डेंड्राइट्स निकले हुए हैं। ये सबसे ऊपर क्या होती है? सेल मेम्ब्रेन होती है। जहां से ये जो होता है ये वाला पार्ट, ये एक्सॉन होता है। ये एक्सॉन इस सेल बॉडी में जहां पे जाके जुड़ता है, इस पार्ट को हम लोग क्या कहते हैं? एक्सॉन हिलॉक कहते हैं। जहां जहां पर, अच्छा, पूरे एक्सॉन में जगह जगह पर क्या रहती है? माइलिन शीथ की कवरिंग रहती है। तो ये हो गया अपने पास माइलिन शीथ। जहां जहां माइलिन शीथ नहीं होता है बीच बीच में, उसको हम लोग बोल देते हैं नोड ऑफ रेनवायर्स, ठीक है। माइलिन शीथ अच्छा, जो स्वान सेल्स होते हैं ये क्या सिक्रीट करते हैं, Schwann cells produce myelin sheath. तो यहां पर ये क्या पाए जाते हैं, स्वान सेल्स भी हैं। और लास्ट में जाकर के ये नोब्स पाए जाते हैं, एक्सॉन टर्मिनल कहते हैं, form junction with other cells. दूसरे न्यूरॉन के साथ ये क्या, क्या करते हैं, जंक्शन बनाते हैं। अभी हम इसको डिटेल में भी देखेंगे। तो फिलहाल यहां पर क्या है, एक मोटा मोटा डेंड्राइट्स क्या करते हैं, रिसीव सिग्नल, दूसरे से जो आते हैं उससे सिग्नल रिसीव करेंगे। मतलब ये वाला जो टर्मिनल होगा ना किसी दूसरे का, वो कुछ यहां पर आ जाएगा इस टाइप से, और ये सिग्नल रिसीव कर लेगा। क्लियर है? From other cell. Cell body क्या, organises and keep the cell functional. ये मेन आ गया, यानी कि ब्रेन वाला पार्ट हो गया, क्योंकि यहाँ न्यूक्लियस है तो पूरे सेल को क्या रखता है, ये एक्टिव रखेगा, फंक्शनल रखेगा। सेल मेम्ब्रेन प्रोटेक्ट करती है। Axon hillock generate impulse in the neuron, यहां से क्या होता है, इंपल्स जनरेट होता है। Node of Ranvier allow diffusion of ions, यहां पे क्या होता है, जंपिंग होती है आयंस की, जिससे कि हमारा फास्ट क्या हो, कंडक्शन हो। पढ़ा होगा इसके बारे में। स्वान सेल्स, यहां पे अभी हम उसके बारे में नहीं पढ़ना, लेकिन स्वान सेल्स प्रोड्यूस करते हैं माइलिन शीथ को। Nucleus control the entire neuron, पूरे न्यूरॉन को ही कंट्रोल कर रहा है। Axon transfer signals to the other cells and organs. अब इस एक्सॉन से सिग्नल देखो ऐसे आगे जंप करता हुआ, या अच्छा इसमें क्या है, माइलिन शीथ है तो इसलिए जंप कर रहा है। अगर माइलिन शीथ नहीं होती तो सिग्नल ऐसे ऐसे फ्लो करता डायरेक्ट और आगे जाकर के दूसरे न्यूरॉन के पास चला जाता, अगर ये माइलिन शीथ ना होती तो। देन माइलिन शीथ आ गई, increase the speed of the signal. अब वो चीज जंप करती हुई जा रही तो रफ्तार क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। Then axon terminal forms junction with the other cell, ये दूसरे सेल के साथ क्या बनाता है, जंक्शन बनाता है। तो न्यूरॉन को हमने देखा एक तरह से मोटा मोटा समझे अगर, तो एक सेल बॉडी होती है, एक क्या होता है, एक्सॉन होता है, ठीक है, और एक क्या होता है हमारे पास, डेंड्राइट। ये तीन चीजें इसकी क्या है, इंपॉर्टेंट है। एक न्यूरॉन के तीन पार्ट अगर हम पढ़ने पढ़ेंगे तो इसके तीन पार्ट में तोड़ करके इसको हम लोग पढ़ेंगे। क्लियर है बातें? तो बस यही सारी बातें थी न्यूरॉन के बारे में, जनरल बातें। लेकिन ये बातें अब तक क्या थी जो हम लोग अब तक पढ़ते आए थे, लेकिन हम थोड़ा सा आगे क्या करेंगे, इसको डिटेल करेंगे जो कि जरूरी है अपने कोर्स के हिसाब से। आगे चलते हैं, पार्ट्स ऑफ न्यूरॉन को समझने के करते हैं, और अब हम इसका देखते हैं थोड़ा सा डिटेल वर्जन, ठीक है ना। दिस इज, यहां से रियल चीज स्टार्ट होती है अपनी, ठीक है, यहां से क्या स्टार्ट होती है अपनी, रियल चीज स्टार्ट होती है। क्लियर है? तो देखो क्या कह रहा है, parts of neuron, most neuron have three parts, तीन पार्ट होते हैं। सेल बॉडी, ये रही सेल बॉडी, ठीक है, डेंड्राइट्स, ये रहा डेंड्राइट्स, और एक्सॉन, ये रहा इसके अंदर का एक्सॉन। क्लियर है बातें? ठीक है, अब थोड़ा सा इसकी डिटेलिंग कर लें हम लोग। देखो ये जो सेल बॉडी है, सेल बॉडी से क्या निकले हुए हैं, अब बहुत महीन महीन वाले होते हैं, इनको हम लोग डेंड्राइटिक स्पाइन बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं, डेंड्राइटिक स्पाइन बोल देते हैं। ये जो लंबे लंबे से जा रहे हैं, ठीक है, ये इनको हम लोग क्या बोल देते हैं, डेंड्राइट्स बोल देते हैं। ये जो पूरा स्ट्रक्चर है ठीक है, इसको हम लोग क्या बोल देते हैं, सेल बॉडी बोलते हैं। इसी सेल बॉडी के अंदर क्या है, न्यूक्लियस है। अच्छा, जहां से ये डेंड्राइट्स निकलने स्टार्ट हुए हैं, इसके अंदर हल्के हल्के से ये फाइबर पाए जा रहे हैं, इसको हम लोग न्यूरोफाइब्रिल भी कह देते हैं। इस सेल बॉडी के अंदर क्या होता है, साइटोप्लाज्म होता है। जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होते हैं उनको हम निजल बॉडीज भी कहते हैं। इसके अंदर निजल बॉडीज भी पाए जाते हैं। ठीक है, ये जो एक्सॉन है इसके अंदर, ये जो एक्सॉन जा रहा है, ये जहां पर इससे अटैच होता है, ये वाला पार्ट, गर्दन कह लो इसकी, इसको हम लोग क्या कहते हैं, एक्सॉन हिलॉक कहते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है। और ये जो सबसे शुरुआती पार्ट जहां से जुड़ा हुआ है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, इनिशियल सेगमेंट कह देते हैं। अब ये एक्सॉन ऐसे पीछे होता हुआ जा रहा है, ठीक है, बात को समझना थोड़ा सा, ठीक। अब क्या है, ये एक्सॉन इसके अंदर से आ रहा है, देखो पीला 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 येलो येलो क्या है, पूरा एक्सॉन है। उसके ऊपर एक कवरिंग है, उसके ऊपर क्या है, एक कवरिंग है, ध्यान रखना, ठीक है ना। उसके ऊपर क्या पाए जाते हैं, स्वान सेल्स। अब बात को पहले समझना, उसके ऊपर जो कवरिंग है, जो कवरिंग है वो किसकी होती है, माइलिन शीथ की होती है। माइलिन शीथ के ऊपर जो सेल्स पाए जाते हैं वो कौन से सेल्स होते हैं, स्वान सेल्स। ठीक है, स्वान सेल्स क्या प्रोड्यूस करते हैं, माइलिन शीथ। ठीक है, ये जो इसके ऊपर की जो सबसे ऊपर की लेयर है, जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहना चाहिए इसको, उसको हम लोग यहां क्या कहते हैं, न्यूरोलेमा। क्या कहते हैं, न्यूरोलेमा। जैसे प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है तो प्लाज्मा लेमा, तो ये न्यूरोलेमा हो गया। जहां पर ये माइलिन शीथ नहीं है वहां पे इसको क्या कहते हैं, नोड ऑफ रेनवायर कहते हैं। क्लियर है। न्यूक्लियस, ये जो न्यूक्लियस पाया जा रहा है, ये न्यूक्लियस किसका है, स्वान सेल्स का है। ठीक है, बात समझ में आ रही है। नर्व इंपल्स न्यूक्लियस से होता हुआ, न्यूक्लियस से होता हुआ नर्व इंपल्स ऐसे किसकी तरफ आता है, ये जो इसके एंड होते हैं, ठीक है ना, ये तो नर्व की एंडिंग है, ठीक है, जो नर्व की एंडिंग है इसको हम लोग क्या कहते हैं, साइनेप्टिक एंड बल्ब, या इसे हम साइनेप्टिक नॉब भी कह देते हैं कई बार। क्या कह देते हैं, साइनेप्टिक नॉब। वो जो इंपल्स, वो जो सिग्नल ऐसे करके आता है, फाइनली यहां पर आ जाता है, फिर यहां से दूसरे न्यूरॉन में जाता है। कैसे जाता है उसका भी मैं एक थोड़ा सा हल्का सा डिस्क्रिप्शन दूंगा यहां पर। अब देखो एक्सॉन की बात करें तो एक्सॉन के अंदर जो, अ, साइटोप्लाज्म होगा उसको हम एक्सोप्लाज्म कहते हैं। एक्सॉन की जो सबसे ऊपर की परत होती है उसको हम लोग क्या कहते हैं, एक्सोलेमा। यहां पे हमने क्या कहा, न्यूरोलेमा कहा इस स्वान सेल की परत को। इसके अंदर फाइबर्स होते हैं तो न्यूरोफाइब्रिल बोल दिया, ये उसके एंड आ गया। एक्सॉन का ये टर्मिनल आ गया इस तरह ब्रांच टाइप का, ठीक है ना। ब्रांचिंग क्यों होती है, ताकि बहुत सारे सिग्नल एक साथ आगे पास हो सके और काम बहुत फास्ट हो सके। तो ये एक डायग्राम है, कोशिश करोगे कि इसी टाइप का डायग्राम, चाहो तो ये घुमा के बना हुआ है, इसको तुम स्ट्रेट कर लेना।
इसी ये पूरा कंप्लीट स्ट्रक्चर इस बार ऐसा होना चाहिए, ठीक है ना। हाँ, दो नंबर में अगर आता है तो उसको तुम ये बना सकते हो, पूरा इसके अंदर न्यूरॉन के पार्ट्स और फंक्शन दे रखे हैं, ठीक है। और केवल अगर कह रहे हैं नहीं केवल डायग्राम बनाइए आप, ओनली डायग्राम, तो डायग्राम में कोशिश करना ये वाला डायग्राम बनाना, ठीक है ना, इसमें काफी डिटेलिंग है। क्लियर है बातें? छोटा छोटा एक अलग से बना करके मार्क कर करके लिख लेना कि हाँ ये निसल बॉडी से हल्का हल्का मार्क कर देना, बताते जाना कि इसके अंदर निसल बॉडी भी है, माइटोकॉन्ड्रिया भी है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। ये डायग्राम क्या है हमारे पास, इंपॉर्टेंट है। क्लियर है बातें? चले आगे, आओ आगे चलते हैं। अब देखो सेल बॉडी, तो यानी कि सेल बॉडी समझ में आ गई ना। सेल बॉडी फिर से बता दूं, ये वाला पार्ट क्या है, सेल बॉडी, अंदर पीला पीला एक्सॉन, और ये जो सेल बॉडी से लगे हुए हैं लंबे लंबे, इनको हम लोग क्या कहते हैं, डेंड्राइट्स कहते हैं। क्लियर? आओ देखें सेल बॉडी, सेल बॉडी की बातें कर लें तो क्या कह रहा है, the cell body also known as perikaryon. Cell body का दूसरा नाम क्या है, पेरिकारियन और सोमा, इसको हम सोमा भी कह देते हैं, नाम याद रखिएगा। कंटेन्स आ न्यूक्लियस, उसके अंदर एक न्यूक्लियस हमने देखा था, सराउंडेड बाय साइटोप्लाज्म होता है उसके अंदर, that includes organelles such as, उसके अंदर कौन कौन सी ऑर्गेनल्स पाई जाती हैं, लाइसोसोम्स, माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है। इसके अंदर क्या क्या पाया जाएगा, इसके अंदर माइटोकॉन्ड्रिया है, लाइसोसोम्स हैं, ठीक है ना, इसके अंदर। क्लियर है बातें? सेल ऑर्गेनल्स पता है अच्छे से, सेल ऑर्गेनल किसे कहते हैं हम लोग, है ना। तो क्या क्या मिलेगा, लाइसोसोम मिल जाएगा, माइटोकॉन्ड्रिया मिल जाएगा, गोल्जाई कॉम्प्लेक्स मिल जाएगा, राइबोसोम्स होंगे, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम्स होंगे, टर्म्ड एज निसिल्स बॉडी। ध्यान रखना, ये जो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होते हैं यही क्या होते हैं, निसिल बॉडी, या कई बार हम लोग इसको क्या बोल देते हैं, निसिल ग्रेन्यूल्स, ठीक है ना, टर्म आएगा कभी तो निसिल ग्रेन्यूल ध्यान रखना। The ribosomes are the sites of protein synthesis, हम सबको पता है जो राइबोसोम यहां पर है वो किसका काम करेंगे, प्रोटीन के सिंथेसिस का काम करेंगे। न्यूली सिंथेसाइज प्रोटीन, जो ये नई नई प्रोटीन बनती है, प्रोड्यूस बाय निसिल्स बॉडी। अब रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हम सबको पता है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ऊपर क्या लगे होते हैं, राइबोसोम्स होते हैं जो उसको रफ अपीयरेंस देते हैं, ठीक है। तो Nissl bodies are used to replace, जो नई प्रोटीन बनती है, कौन निसिल बॉडी बना रहे हैं, वो प्रोटीन रिप्लेस करती है सेलुलर कंपोनेंट्स को as material for growth of neurons, ठीक है ना, and to generate damage axon in the peripheral nervous system. तो जो सेलुलर कंपोनेंट्स हैं जो पुराने हो गए उनको हटा के नए आ जाते हैं component. Material for growth of neuron, neuron जब ग्रोथ करता है उसमें ये प्रोटीन हेल्प करती है, और regenerate damage axons in the PNS. अगर कोई एक्सॉन डैमेज हो गया है तो ये जो प्रोटीन सिंथेसाइज हो रही है ये उसको क्या करती है, रिपेयर करती है। क्लियर है, रीजनरेट करेगी। The cytoskeleton include both neurofibrils. Cytoskeleton पता है ना, जो ढांचा प्रोवाइड करता है, जैसे सेल में क्या थे, माइक्रोफिलामेंट्स, है ना, वैसे ही यहाँ पे कौन है, neurofibrils that provide the cell shape. ये न्यूरोफाइब्रिल्स क्या है, उस सेल को शेप दिए हुए हैं।
And support and microtubules which assist in moving material between the cell body and axon. Neurofibrils क्या कर रहे हैं, सेल शेप प्रोवाइड करवा रहे हैं। माइक्रोट्यूब्यूल्स क्या कर रहे हैं, मूव करवा रहे हैं मटेरियल्स को between the cell body and axon. Cell body और एक्सॉन के बीच में, ये सेल बॉडी और ये एक्सॉन, इसके बीच में जो मटेरियल का मूवमेंट है वो कौन करवा रहा है, माइक्रोट्यूब्यूल्स करा रहे हैं। बात समझ में आई, क्लियर है? आगे आए, ठीक है, तो आगे देखते हैं हम लोग। अब क्या कह रहा है, एजिंग न्यूरॉन, जो न्यूरॉन बूढ़ा हो रहा है, एज हो रही है जिसकी, ऑल्सो कंटेन लाइपोफ्यूजन। उसके अंदर एक चीज आ जाती है, लिपिड कंटेंट आ जाता है उसके अंदर, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, लाइपोफ्यूजन बोलते हैं। अब pigment that occurs as a clumps, एक गांठ गांठ क्लम्प्स बन जाते हैं, जैसे कि हम लोग क्या कह सकते हैं, गुंठरियां सी बन जाती हैं कोई चीज ना, जैसे कि हम मक्खन निकालते हैं उसके क्लम्प्स से बन जाते हैं, तो ये क्लम्प्स के रूप में पाया जाता है। ऑफ येलोइश ब्राउन होता है, ठीक है, in the cytoplasm. Lipofuscin is a product of neural lysosomes, ये लाइसोसोम्स की वजह से बनते हैं। That accumulate as the neuron ages but does not seem to harm the neuron, but ये न्यूरॉन को नुकसान नहीं पहुंचाता है। क्लियर है बातें? अब <coughs> collection of neuron cell body outside the central nervous system is called ganglion. Ganglion के बारे में हम लोग थोड़ा बहुत जानते हैं, पहले मैंने जिक्र किया था। जो सेल बॉडीज होती हैं, एक्चुअली जो हमारे पास ब्रेन होता है, बताता हूं मैं, जो हमारे पास ब्रेन है, ठीक है, ब्रेन से यहां से कोई न्यूरॉन निकली, ठीक है, ये स्पाइनल कॉर्ड है मान लो, यहां से न्यूरॉन निकली और यहां पर क्या है, सेल बॉडी है एक, मान लो यहां पर एक और क्या है, साइनेप्टिक नॉब होंगे, या यहां पर दूसरी सेल बॉडी है। तो इस टाइप से ये जो जंक्शन होता है, ये क्या होता है, जो जंक्शन होता है जहां पर ब्रेन के बाहर यहां पर क्या होगा, जंक्शन होगा, ठीक है, किसका, इसका होगा साइनेप्टिक नोब का, ठीक है, ये मान लो आगे जा रहा है, तो ये जो यहां पे जंक्शन होता है ना, यहां पे जो हेड, हेड जो ब्रेन के बाहर होता है और जहां पर ये दूसरे के साथ कांटेक्ट कर रहा होता है, इस पार्ट को हम लोग क्या कह देते हैं, गैंग्लिया कह देते हैं। क्या कह देते हैं, गैंग्लिया। और जब बहुत सारे यहां पर होते हैं, मान लो एक और हेड है यहां पर, यहां पर मान लो एक और हेड है, तो एक बहुत सारे बन जाते हैं यहां पर। तो क्या है, बहुत सारे भी हो सकते हैं, एक सिंगल हेड, और ये भी हो सकता है कि केवल एक एक हो या कई सारे हेड और एक न्यूरॉन हो सकता है, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, गैंग्लिया। और बहुत सारे गैंग्लिया होते हैं तो प्लूरल में क्या बन जाता है, गैंग्लियन बन जाता है। क्लियर है, ठीक है, आगे आते हैं।
ठीक है, अब क्या कह रहा है, collection of neuron cell body outside the CNS is called ganglia. जो सेल बॉडी का कलेक्शन, सेल बॉडी जो मेन उसका जो हेड था उसको हम लोग क्या कहते हैं, गैंग्लियन कहते हैं। A nerve fibre is general term for any neuronal, uh, neuronal process. Neuron से निकलती हुई कोई भी प्रोसेस होगी। प्रोसेस का मतलब क्या है मैं फिर बता दूं मैं। अच्छा, यहां से हम लोग हट चुके हैं, पीछे आते हैं, डायग्राम थोड़ा सा देखते हैं। प्रोसेस जैसे मैं बता रहा था, ये भी इसकी प्रोसेस कहलाएगी। ठीक है, अब यहां से ये सब चीजें निकल रही है, ये सब प्रोसेस कहलाएंगी। जो यहां से उभार जैसे निकल रही है, यहां से निकल रही है, ये भी प्रोसेस कहलाएगी। तो मेन बॉडी से जो जो चीजें बाहर की तरफ निकल रही हैं वो सब क्या कहलाती हैं, प्रोसेस कहलाती हैं, बताया था मैंने। तो अब क्या कह रहा है ये, कह रहा है a collection of, uh, nerve fiber is gen-, uh, general term for any neuronal, uh, neuronal process. वहां से कोई भी प्रोसेस निकल रही है उसको हम लोग क्या कहते हैं, नर्व फाइबर कह देते हैं। प्रोसेस मतलब एक्सटेंशन है ना, मान लो पेन है, यहां से एक और चीज निकाल दो तो उसका एक्सटेंशन हो जाएगा। That emerges from the cell body, जो सेल बॉडी से निकल रहा हो, इमर्ज हो रहा हो, of a neuron. Most neuron have two kinds of process, multiple dendrites and single axon. तो जनरली दो चीजें उस सेल बॉडी से बाहर निकल के आ रही होती हैं, एक डेंड्राइट्स होते हैं और दूसरा क्या होता है, एक्सॉन होते हैं। क्लियर है? तो अब डेंड्राइट की बात कर लें हम लोग, ठीक है। तो डेंड्राइट्स क्या होता है, अब काफी अच्छे से हमको बात पता चल चुकी है। डेंड्राइट्स, डेंडर मतलब ट्री है ना, तो हमने देखा तो कैसे ट्री टाइप के स्ट्रक्चर दिखाई पड़ता है ना हमको। ये जो स्ट्रक्चर है कैसे दिखाई दे रहा है, ट्री टाइप का दिखाई दे रहा है, एक ट्री। तो डेंडर का मतलब ट्री होता है। तो देखो ये जो वर्ड होता है ना डेंडर वगैरह, ये एक्चुअली क्या है, दूसरी कंट्रीज के वर्ड्स हैं ये, ठीक है। जैसे हमारे यहाँ हिंदी में पेड़ बोल देते हैं, तो अगर हमारे यहाँ खोज होती तो हो सकता है यहाँ पे पेड़राइट्स कह रहे होते हैं इसको, ठीक है ना, मतलब हिंदी वर्ड से मिलता हुआ कोई ना कोई शब्द होता, बट वहां पर डेंडर, डेंडर मतलब ट्री होता है। आर टैपरिंग, टैपरिंग मतलब एक तरफ पतले और एक तरफ मोटे, एक कुन्ने टाइप के होना, टैपरिंग। हाईली ब्रांच्ड होते हैं and usually short cell process, बहुत छोटी छोटी सेल्स की प्रोसेस होती है, ये उभार होते हैं, एक्सटेंशन होते हैं। They are the major receiving और इनपुट पोर्शन ऑफ न्यूरॉन, ठीक है ना। दूसरा न्यूरॉन अभी हम देखेंगे आगे जाके, दूसरा न्यूरॉन ऐसे लगा होता है, ठीक है। दूसरे न्यूरॉन का जो ये वाला पार्ट है, इसका जो ये वाला एंड है, ये वाला एंड क्या होगा, दूसरे न्यूरॉन का यहां पर आ जाएगा और ये क्या करता है, रिसीव करता है सिग्नल को फिर, ठीक है। तो ये इनपुट रिसीव करने का काम कर रहा है, किसका काम कर रहा है, रिसीव करने का। तो कह रहा है they are the major receiving और input portion of a neuron. The plasma membranes of dendrites, जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है डेंड्राइट्स का, डेंड्राइट्स के जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है are, uh, and cell body contain numerous receptor, यानी कि जो सेल मेम्ब्रेन है, चाहे वो डेंड्राइट्स की हो चाहे सेल बॉडी की हो, उसमें बहुत सारे रिसेप्टर्स पाए जाते हैं। क्या मतलब है इसका, आओ समझते हैं। देखो मान लो कि ये मेरे पास क्या है, सपोज इस टाइप से ये, ठीक है, और यहां पर ये इस टाइप से है, है ना, थोड़ा मोटा मोटे होते हैं। तो वो कह रहा है कि इनके जो सेल मेम्ब्रेन है, यहां पर ना सबसे ऊपर की परत दिखा दी, सपोज मैंने मेम्ब्रेन दिखाई है, यहां पर ना रिसेप्टर्स होते हैं बहुत सारे। क्या होते हैं? रिसेप्टर। क्या है यहां पर? रिसेप्टर्स, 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 रिसेप्टर्स। ये रिसेप्टर्स क्या होते हैं? कोई केमिकल्स होता है उसको रिसीव कर लेंगे, कोई केमिकल होगा तो उसको रिसीव कर लेंगे। समझेंगे आगे एक टर्म आएगा साइनेप्स। तो यहां पर क्या रिसेप्टर्स पाए जाते हैं। ये रिसेप्टर्स क्या करते हैं, जो अगला न्यूरॉन होता है वहां से सिग्नल आता है, उसको वहां से सिग्नल एक केमिकल के थ्रू फिर पास आउट होता है, जो साइनेप्स वाली प्रोसेस होती है। तो रिसेप्टर्स क्या करते हैं, सिग्नल को कैच करते हैं कि हाँ कोई सिग्नल आया, फिर ये आगे पास कर देंगे, ठीक है ना। तो इनकी सेल मेम्ब्रेन में क्या भरे हुए हैं, रिसेप्टर्स हैं ढेर सारे, जो रिसीव करेंगे सिग्नल को। क्लियर है बातें? तो क्या कह रहे हैं, आ, हाँ, the plasma membrane of dendrites contain numerous receptors sites for binding chemical messenger, ठीक है, फ्रॉम अदर सेल्स, ठीक है। केमिकल मैसेंजर जो केमिकल आया है दूसरे सेल से, अभी मैं समझाऊंगा थोड़ा सा कि इलेक्ट्रिकल इंपल्स जो होता है, यानी कि एक न्यूरॉन से यहां से जो सिग्नल चलता है, यहां से जो सिग्नल चलता है वो प्लस, जैसे यहां प्लस प्लस होता है, फिर ये माइनस माइनस हो जाएगा, अंदर क्या हो जाएगा, प्लस प्लस हो जाएगा, ठीक है। यानी कि इलेक्ट्रिकल के फॉर्म में चल रहा है, इलेक्ट्रिकल सिग्नल के रूप में चल रहा है। लेकिन जैसे ही ये यहां पहुंचता है, यहां से जब इसे अगले वाले के पास, यहां से जब उसे अगले वाले के पास पास करना होता है, जैसे मान लो यहां पे मान लेते हैं ये अगला वाला है, ठीक है, यहां से सिग्नल आगे जाना है, तो यहां पर ना केमिकल रिलीज किया जाता है। यानी कि एक्सॉन के अंदर तो चल रहा था इलेक्ट्रिकल सिग्नल, लेकिन इस इलेक्ट्रिकल सिग्नल को आगे पास करने के लिए यहां से कुछ केमिकल रिलीज किए जाते हैं, जो इस यहां पर क्या बने हुए रिसेप्टर्स। अब ये ये क्या चीज है, ये डेंड्राइट है, ये क्या है, दूसरे न्यूरॉन का डेंड्राइट है। यहां पर क्या मौजूद है, रिसेप्टर। ये रिसेप्टर यहां से क्या ले लेते हैं, केमिकल को रिसीव करते हैं और अपना इंपल्स जनरेट करते हैं, ठीक है। ये साइनेप्स की कहानी है। तो इस तरीके से सिग्नल्स क्या होते हैं, ट्रांसफर होते हैं। तो chemical messenger from other cell, their cytoplasm contain Nissl bodies, mitochondria and other organelles. उनके साइटोप्लाज्म में भी क्या पाया जाता है, Nissl bodies, mitochondria and other organelles, ठीक है ना। तो क्या कह रहा है, plasma membranes of dendrites contain numerous receptors, यानी कि जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है डेंड्राइट की और सेल बॉडी, सेल बॉडी ध्यान रखना ऊपर वाला पार्ट सेल बॉडी, बार बार सेल बॉडी को कुछ और मत समझ लेना। तुम लोग सोचो सेल बॉडी पूरी है, पूरी सेल बॉडी नहीं है, केवल ये वाला हिस्सा सेल बॉडी है ऊपर वाला, केवल ये ऊपर वाला हिस्सा क्या है, सेल बॉडी है। क्लियर है बातें, ठीक है ना, ध्यान रखना इस चीज का।
आगे आते हैं, ठीक है। तो कह रहा है Nissl bodies, mitochondria and other organelles, ठीक है ना, यानी कि कह रहा है बहुत सारे, अ, न्यूमरस रिसेप्टर्स पाए जाते हैं सेल बॉडी और डेंड्राइट्स में, और ये साइट होता है बाइंडिंग केमिकल मैसेंजर के लिए, जो मैसेंजर्स आते हैं केमिकल रूप में उसको रिसीव करते हैं। अब इनके जो साइटोप्लाज्म है सेल बॉडी के और डेंड्राइट के जो साइटोप्लाज्म है उसके अंदर भी बहुत सारे निसल बॉडी, माइटोकॉन्ड्रिया और अदर ऑर्गेनेल्स पाए जाते हैं। क्लियर है। एक्सॉन की बात कर लें, द एक्सॉन, एक्सो का मतलब होता है एक्सिस, जो मेन एक्सिस है इसकी, of a neuron is single thin cylindrical process. ये पतली, ठीक है, सिंग-, एक सिंगल होती है, पतली होती है और सिलेंड्रिकल गोल होती है, प्रोसेस उभार होता है, that may be very long, ये काफी लंबा हो सकता है। It is the output portion of neuron, यानी कि वहां से सिग्नल आया, यहां से सिग्नल आया और यहां से अब आगे जा रहा है, तो ये आउटपुट, इधर इनपुट, ये इनपुट और ये आउटपुट, ठीक है ना। यहां से क्या आया, इनपुट, सिग्नल आ गया यहां से, है ना, इसका जो एंडिंग होगी दूसरे न्यूरॉन की यहां होगी और ये आउटपुट लेके जा रहा है वो आगे, तो इसीलिए कहा गया है ये आउटपुट पोर्शन ऑफ न्यूरॉन होता है। Conducting nerve impulse towards another neuron, ये दूसरे न्यूरॉन के पास नर्व इंपल्स को लेके जाता है और टू सम अदर टिश्यू, या हो सकता है किसी दूसरे टिश्यू के पास लेके जा रहा हो, डिपेंड करेगा कि सिग्नल किस टाइप का है। It joins to cell body at cone shape elevation called axon hillock, ठीक है ना, ये सेल बॉडी से जुड़ा होता है एक पार्ट में जाकर के, इसको हम लोग क्या कहते हैं, एक्सॉन हिलॉक, कोन शेप का है, ठीक है ना, कैसा है, कोन जैसा है। आगे आते हैं एक्सॉन हिलॉक, ठीक है ना, एक्सॉन हिलॉक, हिलॉक जो वर्ड है वो एक्चुअली क्या होता है, स्मॉल हिल, हिलॉक, एक वर्ड बना हुआ है छोटे हिल, पहाड़ नुमा। The part of the axon closest to the axon hillock is called initial segment. अब जो इसके एकदम पास में हिस्सा होता है वो क्या कहलाता है, इनिशियल सेगमेंट कहलाता है। क्लियर है, ओके, यहां तक बात समझ में आई। इनिशियल सेगमेंट क्या है, एक्सॉन हिलॉक क्या है, ठीक है। Now in most neuron nerve impulses arises at the junction of the axon hillock. अब ज्यादातर केस में क्या होता है, एक तो हो गया कि हमने बाहर से कोई चीज को गर्म छुआ, वो कहीं से भी जनरेट हो जाता है। बॉडी के अंदर जनरली जो इंपल्स क्रिएट होते हैं वो जनरली कहां से क्रिएट होते हैं, एक्सॉन हिलॉक के पास से होते हैं एंड इनिशियल सेगमेंट के पास से। An area called the trigger zone, इसको हम लोग क्या कहते हैं, ट्रिगर जोन कहते हैं। तो क्या कह रहा है, in most neuron nerve impulses arises at the junction of axon hillock and initial segment, यानी कि इसका और इसका जो जंक्शन है, जहां जॉइंट है, वहीं से सिग्नल क्या होता है, क्रिएट होता है। क्लियर है। और उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रिगर जोन कहते हैं। From which they travel along the axon to their destination, वहां से वो एक्सॉन से होता हुआ अपनी मंजिल की तरफ बढ़ जाता है सिग्नल। बात समझ में आ रही है? आगे आते हैं। An axon contain mitochondria, axon के अंदर भी क्या क्या पाया जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया होता है, माइक्रोट्यूब्यूल्स होते हैं, न्यूरोफाइब्रिल्स भी होते हैं। Because rough endoplasmic reticulum is not present, protein synthesis does not occur in the axon. Axon में प्रोटीन सिंथेसिस नहीं होती क्योंकि वहां पर रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम नहीं पाए जाते हैं, क्योंकि उन्हीं के ऊपर तो राइबोसोम लगे होते हैं जो कि क्या बनाएंगे, प्रोटीन बनाएंगे।
The cytoplasm of an axon called axoplasm. Axon के अंदर जो साइटोप्लाज्म पाया जाता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, एक्सोप्लाज्म कहते हैं। Is surrounded by plasma membrane known as axolemma. ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। एक्सोप्लाज्म क्या होता है, एक्सोलेमा क्या होता है। लेमा मतलब शीत और हस्क, एक कवरिंग होती है, कवरिंग को शीत कहा जाता है, ठीक है। तो जो एक्सॉन की सबसे ऊपर की परत होती है, उसकी मेम्ब्रेन होती है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एक्सोलेमा। उसके अंदर जो साइटोप्लाज्म भरा हुआ है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एक्सोप्लाज्म बोलते हैं। Along the length of an axon, axon की पूरी लेंथ के along side branches called axons collateral में ब्रांच ऑफ, ठीक है ना। कई बार ऐसा हो सकता है कि साइड ब्रांचेस ऐसे करके ब्रांच निकली हुई हो तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, एक्सॉन कोलेटरल्स बोलते हैं, ठीक है ना। निकलती है मतलब सिग्नल यहां पे भी जाएगा, सिग्नल वहां पे भी जाएगा, ऐसा हो सकता है। आगे आते हैं, the axon and its collaterals end by dividing into many fine processes called axon terminals. चाहे वो कोलेटरल्स हो या एक्सॉन हो, अल्टीमेटली इनका अंत कहां होता है जाकर के, ये, ठीक है ना, एक्सॉन टर्मिनल्स में जाकर के इनका, उसका कोलेटरल का भी और इसका दोनों का अंत कहां होगा, एक्सॉन टर्मिनल पे जाकर हो जाएगा, ठीक है। और एक्सॉन टीलोडेंड्रिया, और इसको हम लोग क्या बोलते हैं, एक्सॉन टर्मिनल कह लें या एक्सॉन टीलोडेंड्रिया बोल सकते हैं। क्लियर है? तो ये तीनों बातें हो गई सेल बॉडी की, डेंड्राइट्स की और एक्सॉन के बारे में। क्लियर है बातें? अगर पांच नंबर में क्वेश्चन आता है तो ये सारी डिटेलिंग तुमको करनी पड़ेगी। नाउ साइनेप्स। साइनेप्स क्या होता है, देखो इसको मैं थोड़ा डायग्राम है नेक्स्ट पेज पे, अब समझते हैं थोड़ा सा डायग्राम। साइनेप्स जो बार बार मैं बात बता रहा था, ये देखो, ये अभी इमेजिन करो कि ये एक क्या है, सेल न्यूरॉन है, ये येलो वाला, येलो वाला, येलो वाला, ये ठीक है, येलो वाला। अब देखो एक न्यूरॉन ये है, वन लिखा हुआ है, ये रेड बना हुआ है, एक न्यूरॉन ये रहा, ठीक है, दूसरा न्यूरॉन ये रहा, ये टू बना हुआ है, तीसरा न्यूरॉन ये रहा। अब देखो ऐसा हो सकता है कि ये वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान देना इस चीज का, जो एक दूसरा न्यूरॉन आ रहा है वो इस वाले न्यूरॉन के डेंड्राइट पे अटैच हो जाए। कहां अटैच हो जाए, डेंड्राइट पर। तो अब ऐसे जॉइंट को हम लोग क्या कहते हैं, एक्सो, इसका एक्सॉन और इस वाले का डेंड्राइट। तो एक्सोडेंड्राइटिक साइनेप्स, साइनेप्स मतलब समझ लो कि एक तरह का क्या, आ, क्या कहते हैं, बॉन्डिंग होने वाली है। बॉन्डिंग नहीं कहेंगे, एक तरह से कह लो कि रिले स्टेशन होता है, आ, जहां से सिग्नल क्या किया जाता है, पास किया जाता है। जहां साइनेप्स होता है ना वो कुछ इस तरह का रहता है, यानी कि ये देखो ये हो गया प्री साइनेप्टिक, यानी कि ये वाली मेम्ब्रेन क्या कहलाएगी, प्री साइनेप्टिक, और ये जिसके पास आया है ये क्या कहलाएगा, पोस्ट साइनेप्टिक। तो यानी कि जहां पे इनका जॉइंट होगा ना वहां पे इस तरह का सिग्नल, इस तरह का कुछ स्ट्रक्चर दिखाई पड़ता है अगर हम लोग देखेंगे बहुत बारीक से, बारीक मतलब माइक्रोस्कोप से, ठीक है ना। तो ये हो गया इसका और ये नीचे वाला हिस्सा हो गया इसका। अब इसी तरीके से अगर ये वाला केस है, ये अगेन क्या हो गया, प्री, ये वाला। और हो सकता है कि इसके जो एंड टर्मिनल्स हैं वो डायरेक्ट इसकी सेल बॉडी पे आके चिपक गए हो, तो ये क्या बन जाएगा, एक्सॉन, इसका एक्सॉन और सोमेटिक। ये सोमा होता है, सेल बॉडी को क्या बोलते हैं, सोमा बोलते हैं। सेल बॉडी को क्या बोलते हैं, सोमा, ठीक है ना। और ये ऐसा हो सकता है, ये तीसरा देखो, इसका एक्सॉन और तीसरे का भी एक्सॉन डायरेक्ट इसके एक्सॉन पे जाके चिपक गया, यानी कि इसने डायरेक्ट सिग्नल कहां दिया, इसके एक्सॉन पे जाके दिया, तो एक्सो एक्सॉनिक साइनेप्स। तो साइनेप्स ये कहीं पे ही बन सकता है, लेकिन एक का एक्सॉन पक्का होगा क्योंकि उसका अंत होता है, एक का एक्सॉन होगा और दूसरे का डेंड्राइट हो सकता है, बॉडी सेल बॉडी हो सकती है और एक्सॉन हो सकता है, उसी हिसाब से इसके नाम पड़े हुए हैं। अब जहां पे साइनेप्स बनेगा, मतलब जहां पे सिग्नल देने आया है ये, वहां पे कुछ इस टाइप का स्ट्रक्चर बनता है। पता होगा तुम लोगों ने पढ़ा भी होगा, मुझे पता है, कुछ लोग भूल गए होंगे, समझ लेते हैं। ये साइनेप्स होता है। अब यहां से क्या आया, इलेक्ट्रिकल सिग्नल आता है। क्या आया, इलेक्ट्रिकल सिग्नल। ये क्या है, ये ये एक्सॉन है। क्या है ये, एक्सॉन। इलेक्ट्रिकल सिग्नल आता है और लास्ट में जो हमने देखे थे ना, ये इसके जो बड़े बड़े से ऐसे ये होते हैं, ये इसको हम लोग साइनेप्टिक नॉब भी कहते हैं या टर्मिनल भी कहते हैं। इनके अंदर ना ऐसे छोटे छोटे पाउचेस होते हैं, उन पाउचेस के अंदर क्या भरे होते हैं, केमिकल्स भरे होते हैं। उन पाउचेस के अंदर क्या भरे होते हैं, केमिकल। जैसे ही ये सिग्नल आता है, ये, ये पाउचेस धक्का लग करके यहां आते हैं और ये फट जाते हैं, इनके अंदर केमिकल बाहर आ जाता है। ये जो केमिकल्स हैं इनको हम लोग क्या कहते हैं, न्यूरो ट्रांसमीटर। ये केमिकल नीचे जो अगला वाला मेम्ब्रेन है, यानी कि मेम्ब्रेन बोल रहा हूं, अगले वाला जो न्यूरॉन है, मैंने बताया था ना, उनके यहां पर, यहां पर बहुत सारे क्या होते हैं, रिसेप्टर्स होते हैं। ये जो रिसेप्टर्स हैं ये इन केमिकल को रिसीव कर लेंगे और फिर इस न्यूरॉन में एक इंपल्स जनरेट हो जाएगी और वो आगे पास कर देगा। तो साइनेप्स मैंने यहां बता दिया, फुल डिटेलिंग काम पूरी प्रोसेस के साथ, है ना, तुम्हारा d pharm और तो उसमें सेकेंड ईयर में आएगा। फिलहाल हमें यहां समझना था क्योंकि कई बार इसका जिक्र होगा तो हमें बातें समझनी थी। तो साइनेप्स सिंपल सी बात मेरे ख्याल से बात समझ में आ गई होगी। तो आओ देखें the site of communication between two neurons या between a neuron and an effectors. ऐसा भी हो सकता है कि लास्ट में अल्टीमेटली ये कहां जाके लग जाए, किसी सेल के पास जाके लग जाए। जरूरी नहीं न्यूरॉन से न्यूरॉन भी हो सकता है, न्यूरॉन से सेल के पास, अल्टीमेटली हमारे सेल्स या मसल्स को जाके सिग्नल देना या ग्लैंड्स को जाके देना है, ठीक है। तो वही कह रहा है communication between neuron to neuron, between two neuron और between a neuron and an effector. Effector मतलब जिसके ऊपर वो फाइनली जाकर इफेक्ट करेगा। सेल हो सकता है, ग्लैंड्स हो सकती है, मसल्स हो सकती है, ठीक है ना। Is called synapse. ये जो कम्युनिकेशन है दो के बीच का, ठीक है ना, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, साइनेप्स। और गौर से देखेंगे तो ये कम्युनिकेशन हमको कुछ ऐसा दिखाई पड़ता है। फिर वो बात समझ में आ रही है, आगे आते हैं। The tip of some axon terminal swell into bulb shape. जो टिप होता है, अब हम लोग बहुत अच्छे से जानते हैं, इसका टिप होता है ना, ये देख रहे हो, ये मोटा मोटा बल्ब के शेप में, एक बल्ब शेप में मोटे मोटे हो जाते हैं। तो वही कह रहा है, जो tip of some axon terminal swells into bulb shape structure called synaptic end bulb. इनको हम लोग क्या कहते हैं, साइनेप्टिक एंड बल्ब कहते हैं। Other exhibit a string of swollen bump called varicosities. और कुछ में क्या कहते हैं, एक स्ट्रिंग सी पाई जाती है, इस टाइप से, ठीक है, इनके अंदर केमिकल भरे होते हैं। ये स्ट्रिंग जनरली कहां पाई जाती है, जब एक साथ पूरे मसल्स में सिग्नल देने होते हैं तो वहां पाए जाते हैं ये। तो या तो साइनेप्टिक बल्ब पाया जाएगा, ये इस टाइप से बल्ब पाए जाएंगे जिनको हम लोग क्या कहते हैं, वेरिकोसिटीज कहते हैं। Both synaptic bulb and varicosities contain many tiny membrane enclosed sacs called synaptic vesicle। जो मैंने बताया था, ये क्या होते हैं, साइनेप्टिक वेसिकल्स होते हैं, इनके अंदर केमिकल भरा हुआ है। That store a chemical called neurotransmitter. In vesicle के अंदर क्या भरा हुआ है, केमिकल भरा हुआ है, जिनको हम न्यूरोट्रांसमीटर कहते हैं। और neurotransmitter is a molecule release from synaptic vesicle. ये वो ट्रांसमीटर है जो साइनेप्टिक वेसिकल से रिलीज होता है, दैट एक्साइट्स और inhibit another neuron muscle fibre और ए ग्लैंड। अच्छा, ये दोनों काम कर सकता है। अब सिग्नल आया आगे, अब ये आगे सिग्नल भेज देगा कि भाई काम करो या काम मत करो, किसी टाइप का सिग्नल हो सकता है। पेन होना है कि पेन नहीं होना है ना, सिग्नल किसी टाइप का हो सकता है। आगे आते हैं, many neurons contain two और even three types of neurotransmitter. अब जरूरी नहीं कि यहाँ पर केमिकल एक ही हो, जो केमिकल रिलीज कर रहे हैं यहाँ पर एक दो तीन, दो तीन टाइप के केमिकल हो सकते हैं, जो कि हम समझेंगे, फिर बता रहा हूं कब, सेकेंड ईयर में डिटेल में, ठीक है। आ, अच्छा आगे आ गए, ठीक है। तो कह रहा है many neurons contain two और even three types of neurotransmitters each with different effects on the post synaptic cell. Post synaptic, synapse के बाद वाला है, ये प्री हो गया, ये पोस्ट, इसके ऊपर सब उन तीनों केमिकल का हो सकता है अलग अलग इफेक्ट हो। क्लियर है बातें? तो यहाँ पे न्यूरॉन, न्यूरॉन का एंड किस तरह से एक न्यूरॉन दूसरे न्यूरॉन से अपना मैसेज कॉन्वे करता है, तो ये सारी बातें यहाँ पे हमें समझनी थी। अब यहाँ पे कुछ और भी बातें हैं, जैसे कि structural diversity in neuron. Neuron भी अपने आप में कई तरीके के होते हैं, ठीक है, समझते हैं कि क्या कहना चाह रहा है ये। Neuron show great diversity in size and shape. इनका साइज और शेप में काफी डाइवर्सिटी होती है, काफी विभिन्नताएं होती हैं, अलग अलग टाइप के होते हैं ये, ठीक है। अब their cell bodies range in diameter from five micron, जो उनकी सेल बॉडी होती है, ठीक है, सेल बॉडी समझे सबसे ऊपर का हिस्सा, वो कुछ माइक्रोमीटर से लेकर के slightly smaller than red blood cell up to 135 micrometer तक हो सकता है उनके सेल बॉडी, ठीक है ना, यानी कि रेड ब्लड सेल से भी छोटा साइज से लेकर के 135 माइक्रोमीटर तक हो सकता है, ठीक है। Barely large enough to see, barely large enough to see with unaided eye, ठीक है ना, तो हम इसको आंखों से नहीं देख सकते हैं। आगे आते हैं, barely large enough to see with unaided eye, ठीक है ना। द पैटर्न, इसको हटा देना यहां से, छोटा है काफी ये। The pattern of dendritic branching is varied and distinctive, uh, distinctive of neuron in different part of the nervous system. The pattern of dendritic branching, जो डेंड्राइट में हमने देखा था ना ब्रांचिंग थी, ये ये इस टाइप से ब्रांचिंग। तो कह रहा है pattern of dendritic branching is varied, अलग अलग होता है, डिस्टिंक्टिव होती है for neurons in different part of nervous system. अलग अलग नर्वस सिस्टम, जो पूरी बॉडी में नर्वस सिस्टम फैला हुआ है, ठीक है ना, अलग अलग जगहों पर डेंड्राइट की ब्रांचिंग अलग अलग हो सकती है। A few small neuron lack an axon, कुछ न्यूरॉन तो ऐसे उनके अंदर एक्सॉन ही नहीं होता है, देखेंगे अभी। And many other have very short axon, और कईयों के अंदर बड़ा ही छोटा सा एक्सॉन होता है। The longest axon are almost as long as person is tall, और सबसे लंबा जो क्या कहते हैं एक्सॉन होता है वो ऐसा हो सकता है कि यहां से ब्रेन से निकले और हमारी कहां तक जाए, नीचे अंगूठे तक जाए, तो इतना लंबा तक एक्सॉन हो सकता है। अब इतना लंबा एक्सॉन को हम लोग अपनी आंखों से देख सकते हैं, लेकिन हमारी बॉडी के अंदर है, ठीक है। And person tall extending from the toes to the lower part of the brain, brain को लोअर पार्ट से निकल करके कहां तक जाएगा, अंगूठे तक जाएगा। इसको अगर बॉडी से बाहर निकालेंगे तो हम लोग देख सकते हैं। क्लियर है बातें? तो ये डाइवर्सिटी की बात कर रहा है, छोटे से लेकर बड़ा साइज भी हो सकता है, इतने लंबे हो सकते हैं, इतने है ना, इनकी सेल बॉडी होती है यहाँ से लेकर यहाँ तक हो सकती है, जो एक्सॉन होता है कहाँ से कहाँ तक हो सकता है। तो ये एक नॉर्मल सी बात है कि डिफरेंट डिफरेंट साइज की चीजें होती है, दिमाग में होना चाहिए, ये नहीं कि एक साइज का ही है। क्लियर है बातें? अब क्लासिफिकेशन, ये इंपॉर्टेंट है अपने पास। न्यूरॉन्स के क्लासिफिकेशन की अगर हम बात करें, ठीक है, न्यूरॉन्स के क्लासिफिकेशन की अगर हम बात करें तो देखो क्या कह रहा है, both structural and functional features are used to classify various neurons in the body. हम उसके स्ट्रक्चर का और फंक्शनल दोनों तरीके से क्लासिफाई कर सकते हैं। तो पहला हम लोग कर रहे हैं स्ट्रक्चर के हिसाब से। शायद तुम लोगों ने सुना होगा यूनिपोलर, बाइपोलर, मल्टीपोलर, है ना, सुना है? तो क्या कह रहा है, structurally neurons are classified according to their number of processes extending from cell body. कितने प्रोसेस सेल बॉडी से निकल रहे हैं उसके आधार पर हम इसको क्या कर देते हैं, क्लासिफाई कर देते हैं। क्या कह रहा है, आओ देखें। Multipolar neuron, multipolar they have several dendrites and one axon. यहां पर जो यानी कि सेल बॉडी से सेवरल डेंड्राइट्स निकल रहे हैं और एक एक्सॉन होता है, ठीक है। यहां ध्यान रखना, फिर से बता दूं मैं, यहां पे कॉमन बात है, लिखनी चाहिए थी हर एक जगह, लेकिन फिलहाल बता रहा हूं किस आधार पर हम लोग कर रहे हैं कि number of process extending from cell body, cell body से कितनी प्रोसेस निकल रही है। तो यहां पे देखो एक चीज तुम लोगों को समझ, समझा देता हूं मैं। देखो यहां पे सेल बॉडी है, खूब सारे डेंड्राइट्स हैं और एक एक्सॉन है। यहां पे देखो ये सेल बॉडी है, एक एक्सॉन है, एक डेंड्राइट है। अब वो डेंड्राइट आगे जाके ब्रांचिंग हो वो अलग बात है, लेकिन डायरेक्ट एक्सॉन से ब्रांचिंग नहीं है बहुत सारी। अब यहां देखो ये सेल बॉडी क्या है, अलग ही हो गई है, यहां पे इधर भी एक्सॉन, इधर भी एक्सॉन, ठीक है ना। ये एक्सॉन इधर जाके डेंड्राइट में बदल रहा है, ये एक्सॉन इधर जाके एंड में बदल रहा है, यानी कि ये जो है सेल बॉडी डायरेक्ट किससे, एक्सॉन, सिंगल एक्सॉन है। यहां पर हम कह सकते हैं यहां पर क्या है, सिंगल एक्सॉन है। बात समझ में आ रही है? तो देखो उसी के आधार पर ध्यान रखना, सेल बॉडी से इसको डिफाइन करेंगे।
आगे आते हैं। अब ये क्या कह रहा है, they have several dendrites and one axon. यहां पर क्या है, सेवरल डेंड्राइट्स और वन एक्सॉन। क्लियर हो गया। Most neuron in brain and spinal cords are of this type as well as all motor neuron. अब ये मोटर न्यूरॉन क्या होती है, ये अभी फंक्शन के आधार पे हम लोग बात करेंगे कि मोटर न्यूरॉन क्या होती है, है ना, ये अभी आगे आएगा, ठीक है। फिलहाल इतना समझो, most neurons in the brain, brain और स्पाइनल कॉर्ड में जो भी न्यूरॉन पाए जाते हैं वो क्या होते हैं, मल्टीपोलर। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, मल्टीपोलर बोलते हैं। नेक्स्ट आते हैं बाइपोलर पे। बाइपोलर क्या बोल रहा है, दे हैव, यानी कि cell body have one main dendrite and one axon. Cell body के पास क्या है, एक डेंड्राइट और एक एक्सॉन है, खेल खत्म। ये क्या हो गया, बाइपोलर हो गया। कहां पाए जाएंगे, they are found in retina of eye, eye में मिलेंगे, inner ear and the olfactory area. Olfact मतलब टू स्मेल, नाक। तो क्या क्या हो गया यहाँ पे, नाक कान गला। अब है ना, नाक कान गला ना बोल करके आंख बोल देंगे, आंख नाक और कान, ठीक है। नाउ यूनिपोलर, किस पे आ जाएं, unipolar. Cell body have dendrites and one axon that are fused together to form a continuous process, यानी कि they have dendrites and one axon. Cell body यहां से हट गई एक तरह से, डेंड्राइट और एक्सॉन आपस में ही क्या कर गए हैं, फ्यूज कर गए। तो हम यहाँ पे देख सकते हैं डेंड्राइट्स और एक्सॉन ये आपस में क्या कर गए हैं, फ्यूज कर गए हैं, डायरेक्ट फ्यूज कर गए हैं, ठीक है। यहाँ डेंड्राइट और एक्सॉन डायरेक्ट फ्यूज नहीं करे थे, यहाँ पे डेंड्राइट्स और एक्सॉन डायरेक्ट फ्यूज नहीं करे थे, यहाँ पे डेंड्राइट्स और एक्सॉन डायरेक्ट फ्यूज कर गए हैं, डायरेक्ट चिपक गए हैं। क्लियर है। अब fuse together to form a continuous process that emerges from the cell body. अब सेल बॉडी से जो निकल रहा है उसमें डायरेक्ट दोनों जुड़ गए। These neurons are more appropriately called pseudo unipolar neuron. इसको हम लोग सूडो यूनिपोलर बोलते हैं। सूडो मतलब फॉल्स। क्यों फॉल्स कहा गया है? Because they begin in the embryo as bipolar. जब ये एम्ब्रियो में थे तब ये बाइपोलर थे। ड्यूरिंग डेवलपमेंट, जब बच्चा बड़ा हो रहा था उस दौरान the dendrites and axon fuse together and become a single process. और समय के साथ ये आपस में फ्यूज होकर सिंगल बन जाते हैं, यानी कि शुरुआत में तो बाइपोलर थे, बाद में यूनिपोलर हो जाते हैं, इसीलिए इसको हम लोग सूडो यूनिपोलर न्यूरॉन भी बोलते हैं। आगे आते हैं, the dendrites of most unipolar neurons function as sensory receptor. इनका सबसे ज्यादा काम क्या होता है, ये सेंसरी रिसेप्टर यानी कि रिसीव करने का काम करेंगे। That detect a sensory stimulus such as touch, pressure, pain and thermal stimuli, यानी कि टेम्परेचर, प्रेशर, टच, इसको ये लोग क्या करते हैं, सेंस करते हैं। हमारी पूरी बॉडी में, यानी कि हम कह सकते हैं मुंह से लेकर हमारे पूरे पैरों तक हमारे क्या है, यूनिपोलर न्यूरॉन लगे हुए हैं, जो कि ये क्या करते हैं, सेंस करते हैं टच, प्रेशर और पेन को। The cell bodies of most unipolar neuron are located in the ganglia of spinal and cranial nerve. ठीक है, ये लाइन याद रहे, अच्छी बात है, ना कोई बात नहीं है।
इनका जो सेल बॉडी होती है वो गैंग्लियन में दिखाई पड़ता है। अब ये हो गया स्ट्रक्चर के आधार पर। अब हम बात कर लेते हैं फंक्शन के आधार पर। किसके आधार पर? फंक्शन के आधार पर, ठीक है। तो देखो फंक्शन के आधार पर बात करें, functionally neurons are classified according to the direction in which the nerve impulse is conveyed with respect to the CNS. हम यहां पर किस आधार पर इसको क्लासिफाई करते हैं कि वो नर्व इंपल्स को कहां लेके जा रही है। हमने छुआ तो ये नर्व इंपल्स कहां गई? ब्रेन के पास। ब्रेन से मैसेज आया, इसने हाथ खींच लिया। तो जो न्यूरॉन ब्रेन के पास लेके जाती है उसका अलग नामकरण कर दिया, जो न्यूरॉन ब्रेन से सिग्नल लेकर के मसल्स के पास या बॉडी के पास आ रही है उसका अलग नामकरण कर दिया, जो दोनों काम कर रहे हैं उसका अलग नामकरण कर दिया। तो देखो यहां पर क्या है, सेंसरी न्यूरॉन या एफरेंट न्यूरॉन। एफ का मतलब होता है टुवर्ड्स, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे एफरेंट टुवर्ड्स यानी कि कहां लेके जाएगा ये, टुवर्ड्स बॉडी। सेंसरी मतलब सेंस करना, तो यहां से याद रखेंगे सेंसरी कहां लेके जाएंगे, हमने सेंस किया, सेंस कहां लेके गया, ब्रेन के पास। They contain sensory receptors and carry signal from body, body को हम इफेक्टर भी बोलते हैं, to central nervous system through cranial और स्पाइनल नर्व्स। जो दिमाग से नसें डायरेक्ट निकल रही हैं या दिमाग से होती है हमारे कहां चली गई, स्पाइनल कॉर्ड में, फिर स्पाइनल कॉर्ड से निकल रही हैं। इन दो, दो ही तरह की नसें पाई जाती हैं, दिमाग से निकलेंगी डायरेक्ट तो क्रैनियल नर्व्स, और स्पाइनल कॉर्ड से निकलती हैं तो स्पाइनल नर्व्स, ठीक है ना। Most sensory neurons are unipolar in structure, ज्यादातर ये कैसी होती हैं, यूनिपोलर होती हैं, ठीक है। तो उदाहरण ये दोनों आपस में कनेक्टेड हैं, यूनिपोलर सेंसरी होते हैं, सेंसरी यूनिपोलर होते हैं। क्लियर है बातें। मोटर न्यूरॉन और इफरेंट, इफरेंट मतलब एग्जिट है ना, एग्जिट यानी ब्रेन एग्जिट कर रहा है, F away from. They carry action potential यानी कि signal away from the CNS to effector. Central nervous system से कहां लेके जाएंगे, बॉडी के पास, है ना। इफेक्टर में कौन हो गए, बॉडी मसल्स, ग्लैंड्स या कुछ और भी हो सकता है। इन द पेरिफेरी यानी कि, अ, पेरिफेरी मतलब peripheral nervous system through cranial और स्पाइनल नर्व्स। नर्व्स तो क्रैनियल या स्पाइनल ही होंगी, वही नर्व्स सेंसरी भी हो सकती है, मोटर भी हो सकती है। नाउ इंटरन्यूरॉन और एसोसिएशन न्यूरॉन, ये क्या चीज है तो देखते हैं। They are mainly located within the CNS, ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम ब्रेन में ही पाई जाएंगी या स्पाइनल कॉर्ड में पाई जाएंगी और कहीं नहीं होंगी। Between sensory and motor neuron, ये इन दोनों के बीच में होती है, ये इन दोनों के बीच में पाई जाएगी। मान लो सेंसरी है, मोटर है, तो इनके बीच में पाई जाती है, ठीक है। इंटरन्यूरॉन इंटीग्रेट करता है यानी प्रोसेस को कम्युनिकेट करता है, process incoming sensory information from sensory neuron and then elicit, express करेगा a motor response by activating the appropriate motor neuron. यानी कि हम इसको ऐसा समझ सकते हैं, मान लो हमारी फिंगर ने क्या किया, हॉट चीज को छुआ, सिग्नल गया ब्रेन के पास, ब्रेन में क्या हुआ इसका, ब्रेन में एक और न्यूरॉन था, ये सिग्नल यहाँ आ गया, यहाँ से यहाँ होके फिर ये आया कहाँ पर, हाथ में, फिंगर से कहाँ आ गया, हैंड में आ गया। तो ये सेंसरी हो गया, ये मोटर हो गया। बीच में जिसने मैसेज को पढ़ा, समझा और ऑर्डर दिया भाई मोटर जाओ हटाओ हाथ को, तो वो हो गया हमारा इंटरन्यूरॉन। क्लियर है बातें? Most interneurons are multipolar in structure. Generally क्या होते हैं, मल्टीपोलर होते हैं, ठीक है, दोनों तरफ से एक तरह से मैसेज कैरी कर लेते हैं, इधर से भी इधर से भी, मिक्स्ड भी बोल देते हैं कई बार हम लोग। आगे आते हैं। अब ये सारी बातें कि नर्व टिश्यू, नर्व टिश्यू के अंदर दो टाइप के सेल पाए जाते हैं, फिर से रिकैप करते हैं, एक न्यूरॉन्स, दूसरे न्यूरोग्लिया। क्या है दूसरा? न्यूरोग्लिया, ठीक है ना। दूसरे क्या है हमारे पास? न्यूरोग्लिया। याद आया, दो टाइप के सेल्स होते हैं नर्व टिश्यू में, न्यूरॉन, न्यूरॉन के बारे में पूरी डिटेलिंग पढ़ी अभी हमने। अब हम किसके बारे में पढ़ने जा रहे हैं? न्यूरोग्लिया के बारे में। किसके बारे में? न्यूरोग्लिया। तो न्यूरोग्लिया क्या है? ग्लिया मतलब ग्लू, और glia make up about half the volume of the CNS. Central nervous system का लगभग आधा वॉल्यूम, मतलब कि हम कह सकते हैं जितने न्यूरॉन नहीं उससे ज्यादा तो क्या है, न्यूरोग्लिया सेल है। भाई प्रोटेक्शन करने वाले ज्यादा चाहिए यहां पर। Their name derives from the idea of early histologist, जो पुराने हिस्टोलॉजिस्ट थे, जो मतलब खोज करता थे, that they were the glue that held nervous tissues together. वो सोचते थे ये जो सेल्स है ना, ये नर्वस टिश्यू को होल्ड करके रखे हुए हैं, जिससे कि ये क्या हुआ, बहके नहीं इधर उधर। लेकिन बाद में समझ में आया कि ऐसा नहीं है, तो तब से इसका नाम फिर न्यूरोग्लिया ही पड़ गया। Generally neuroglia are smaller than neuron, neuron से छोटे होते हैं, and they are 5 to 25 times more than neuron. अगर न्यूरॉन एक होंगे तो ये 5 से लेके 25 होंगे, यानी एक न्यूरॉन पे 5 से लेके 25 तक न्यूरोग्लिया हो सकते हैं, ठीक है। तो टोटल न्यूरॉन हमारी बॉडी में जितना भी है उसका लगभग लगभग मान लो कि 5 गुना या 25 गुना तक ज्यादा न्यूरोग्लिया सेल्स हो सकते हैं। In contrast to neuron, neuroglia do not generate और प्रोपोगेट एक्शन पोटेंशियल। अगर न्यूरॉन से कंपेयर करें तो न्यूरोग्लिया सेल्स ना तो जनरेट करते हैं ना प्रोपोगेट करते हैं एक्शन पोटेंशियल, यानी कि signals, and they can multiply and divide in the mature nervous system. But ये मल्टीप्लाई और डिवाइड हो सकते हैं, जबकि न्यूरॉन मल्टीप्लाई डिवाइड नहीं होता है। बात समझ में आ रही है? क्लियर है? अब आगे देखते हैं क्या कह रहा है ये, ठीक है। इन केस ऑफ इंजरी और डिजीज, अगर इंजरी हो जाए या डिजीज हो जाए, ठीक है ना, neuroglia multiply to fill the space. Neuroglia क्या करेगी? मल्टीप्लाई करेगी। मान लो इंजरी हो गई या डिजीज हो गई जिसकी वजह से हमारा न्यूरॉन डैमेज हो गया, तो neuroglia multiply to fill the space formerly occupied by neuron. जो पहले जहां पे न्यूरॉन था जो कि अब डैमेज हो गया है, डिजीज की वजह से खत्म हो गया, तो वहां पे अब कौन आ जाते हैं? न्यूरोग्लिया सेल्स आ जाते हैं।
Of the six types of neuroglia, total कितने टाइप के हैं? छह। उनमें से चार जो हैं एस्ट्रोसाइट्स, नाम याद रखेंगे, oligodendrocytes, microglia and ependymal cells are found only in central nervous system. तो यानी कि चार टाइप के जो न्यूरोग्लिया हैं वो तो हमारे कहां पाए जाते हैं? सेंट्रल नर्वस सिस्टम पाए जाएंगे। द रिमेनिंग टू टाइप्स यानी कि स्वान सेल्स जिसको हम पढ़ चुके हैं and satellite cells are present in the peripheral nervous system. ये दो टाइप के न्यूरोग्लिया सेल्स होते हैं, ये कहां पाए जाते हैं? पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में पाए जाते हैं। क्लियर है? अब जो छह टाइप की हमने बात करी है, ठीक है, उसमें से पहला टाइप, ठीक है ना, छह टाइप की जो हमने बात करी है उनमें से पहला टाइप, दूसरा टाइप, तीसरा, चौथा, पांचवा, छह के छह बारे में थोड़ी बात बातें हम यहाँ समझेंगे क्योंकि वो थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है। तो आओ देख लेते हैं फटाफट क्या कह रहा है। सबसे पहले क्या है, एस्ट्रोसाइट, ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पक्का पता होना एस्ट्रोसाइट्स क्या होते हैं, न्यूरोग्लिया सेल्स होते हैं, इतनी बात पक्का पता होनी चाहिए। एस्ट्रो मतलब स्टार, तो ये स्टार शेप के होते हैं, हैव मैनी प्रोसेसेस, इसके अंदर कई सारी प्रोसेस निकली होती हैं, यानी कि इन सेल्स के अंदर भी कई सारे उभार निकले होते हैं, यानी कि अगर ये एक सेल ऐसा होगा तो इसके अंदर भी कई सारे ऐसे निकले होंगे। And are the largest and most numerous of the neuroglia, जितने भी छह टाइप के न्यूरोग्लिया है उनमें सबसे बड़ा होता है और सबसे ज्यादा पाया जाता है। There are two types of astrocyte, अब ये याद करना मत करना लेकिन समझ लो, एस्ट्रोसाइट खुद दो टाइप में होता है, protoplasmic astrocytes and fibrous astrocyte, बस इतना ध्यान रखना। नाउ फंक्शन की बात करें तो ऑब्वियसली बात है, सबसे पहला फंक्शन क्या है, सपोर्ट ऑफ न्यूरॉन, न्यूरॉन का सपोर्ट करना, ठीक है। दूसरा फंक्शन क्या है, दूसरा फंक्शन क्या कह रहा है, processes of astrocytes wrapped around the blood capillaries, यानी कि इसके जो ये प्रोसेसेस निकले हुए हैं ना, जो ब्लड कैपिलरी आती है, मान लो ब्लड कैपिलरीज आ रही है ये, इसके अराउंड ये क्या हो जाती है, रैप कर लेंगे अपने आप को, ठीक है, रैप लपेट लेंगी। Isolate neuron of the CNS from various potentially harmful substance in blood, और जो न्यूरॉन है ना उसको अलग कर देती है, उसको डायरेक्ट ब्लड के टच में नहीं आने देगी। क्यों? ब्लड के अंदर काफी सारे हार्मफुल चीजें हो सकती है ना, बीमारियां, इंफेक्शन, बैक्टीरिया, वायरस होते हैं, तो उसको अलग कर देती है। By secreting chemical that maintain the unique selective permeability characteristics of the endothelial cells of the capillary. कुछ खास केमिकल ये सिक्रीट कर देती है कि ब्लड सारी चीजें अपने अंदर से चीजों को सिक्रीट नहीं कर पाता बाहर, कुछ खास चीजों को ही बाहर निकाल पाएगा न्यूरॉन के पास, क्योंकि न्यूरॉन बहुत जरूरी है, उनके बिना हम लोग बेकार हो जाते हैं। तो कहीं ना कहीं एक तरह से ये बैरियर का काम कर रहा है। किसका काम कर रहा है? बैरियर का काम करता है एक तरह से, ठीक है ना, प्रोटेक्ट कर रहा है न्यूरॉन को, ब्लड से भी प्रोटेक्ट कर रहा है, पूरी तरीके से ब्लड को इन्वॉल्व होने नहीं दे रहा है। In the embryo astrocyte secretes chemical that appear to regulate the growth, migration and interconnection among the neurons in the brain. तो कह रहा है एम्ब्रियो के अंदर जो एस्ट्रोसाइट्स होते हैं कुछ खास केमिकल सिक्रीट करते हैं जो क्या करते हैं, रेगुलेट कर रहे हैं ग्रोथ को, माइग्रेशन को और interconnection among the neuron. Neuron की ग्रोथ, उनका माइग्रेशन इधर से उधर जाना या उनका आपस में जो इंटरकनेक्शन है उसको कौन मेंटेन करते हैं, एस्ट्रोसाइट एम्ब्रियो के अंदर। Astrocytes help to maintain the appropriate chemical environment for the generation of nerve impulse. Astrocytes खास केमिकल एनवायरनमेंट मेंटेन करते हैं जिससे कि नर्व इंपल्स जनरेट हो सके किसके अंदर, न्यूरॉन के अंदर। एस्ट्रोसाइट्स में also play a role in learning and memory, यानी कि जो लर्निंग एंड मेमोरी का काम है उसमें भी इनका रोल रहता है। नाउ माइक्रोग्लियल सेल्स, ठीक है ना, एस्ट्रोसाइट थोड़ा इंपॉर्टेंट था तो इसके बारे में थोड़ी बातें ज्यादा की। अब हमारे पास चीजें छोटी-छोटी हैं। क्या है माइक्रोग्लियल सेल्स में? माइक्रोग्लियल सेल्स या माइक्रोग्लिया, ठीक है, माइक्रोग्लिया पढ़ा जाता है, माइक्रो मतलब small. They function as phagocytes, इतनी बात पक्का याद रखेंगे। माइक्रोग्लियल सेल्स क्या होते हैं? फैगोसाइट्स, यानी कि जो भी हार्मफुल चीज है या डेड डिकेइंग पार्ट है सेल का, उसको खा पी के अलग कर देंगे। लाइक टिश्यू मैक्रोफेज, जैसे कि मैक्रोफेज के बारे में हमने पढ़ा था, they remove cellular debris. Cellular debris मतलब जो सेल टूट फूट गए हैं, खराब हो गए हैं, उनको खा पी के अलग कर देंगे। Form during the normal development of nervous system, जिस समय नर्वस सिस्टम ग्रो कर रहा होगा तो बहुत सारे सेल्स उसके अंदर ना बेकार से चीजें टूट फूट के अलग हो जाती है, वेस्ट अलग होता रहता है, तो ये उसको खा पी के अलग करते रहते हैं। And phagocytize microbes and damage nerve tissue, जो माइक्रोब्स होते हैं और जो डैमेज नर्व टिश्यू होते हैं उनको भी खा पी के ये अलग कर देते हैं, हटा देते हैं। Now ependymal cell, ependymal cell क्या है हमारे पास, आओ देखें जरा। तो कह रहा है functionally ependymal cells produce, produce करता है, मॉनिटर करता है, असिस्ट करता है in circulation of cerebrospinal fluid. जो सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड है जो हमारे ब्रेन में पाया जाता है उसको मॉनिटर करेगा, प्रोड्यूस करेगा और सर्कुलेट करवाता है, ठीक है, ब्रेन में। They also form blood cerebrospinal fluid barrier, ये भी क्या बनाते हैं, एक तरह का बैरियर बनाते हैं। डिटेलिंग हम समझेंगे जब हम लोग नर्वस सिस्टम को बहुत डिटेल में पढ़ेंगे। स्वान सेल्स के बारे में पता ही है, ये क्या बनाता है, माइलिन शीथ बनाता है, पार्टिसिपेट इन एक्सॉन रीजनरेशन, किसमें पार्टिसिपेट करते हैं, एक्सॉन के रीजनरेशन में, which is more easily accomplished in the peripheral nervous system than in the CNS. CNS के मुकाबले ये पीएनएस में एक तरह से ज्यादा क्या है, एक्टिव होते हैं। सैटेलाइट सेल्स क्या है, बिसाइड्स प्रोवाइडिंग स्ट्रक्चरल सपोर्ट, ये स्ट्रक्चरल सपोर्ट देने के साथ साथ satellite cell regulate the exchanges of material between the neuronal cell bodies and interstitial fluid. जो उनके आजू बाजू में फ्लूइड है उससे खाना पीना भी तो लेना है, तो वो एक्सचेंज कराने में कौन हेल्प करते हैं, सैटेलाइट सेल हेल्प करते हैं, ठीक है। तो ये सारी बातें किसके बारे में थी, हमारे nervous tissues के बारे में। दो ही सेल पाए जाते हैं, न्यूरॉन और न्यूरोग्लियल सेल। तो न्यूरोग्लियल सेल्स भी इंपॉर्टेंट है, बच्चा इस पर ध्यान नहीं देता, क्वेश्चन यहां से फंस जाते हैं तो दिक्कत हो जाती है, ठीक है ना।
इसको फिर वही करेंगे चार्ट बना करके किसके कितने पार्ट हैं, कितने क्या क्या चीजें हैं उसके अंदर पढ़ने वाली। उसको ऐसे न्यूरॉन है, उसके तीन पार्ट है, cell body, axon, dendrite, neuroglial cells, उसके टाइप लिख लोगे एक साथ, तो चार्ट या फ्लो चार्ट बना करके इसको पढ़ोगे कायदे से। क्लियर है, बात समझ में आई कैसे पढ़ना है इसको? अब हम देख लेते हैं फटाफट अपने किसके बारे में, mind nurture ऐप के बारे में।
तो आओ जानते हैं अपने mind nurture ऐप के बारे में। तो यस, हमारे चैनल का जो नाम है mind nurture, उसी के नाम से अब ऐप आ चुका है जो कि गूगल के प्ले स्टोर पे मौजूद है। ठीक है, लेक्चर के लिंक में भी उसका डिस्क्रिप्शन दे रखा है, और चाहो तो डायरेक्ट कहां प्ले स्टोर पे जाकर के उसको डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, अब देखो यूट्यूब पर लेक्चर्स एंड नोट्स यूट्यूब पर भी अवेलेबल है, फ्री ऑफ कॉस्ट है ना। जब मैं पहले से ही पढ़ा रहा था ये, तो मैंने बच्चों से प्रॉमिस किया था कि लेक्चर और नोट्स जैसे डाल रहा हूं मैं यूट्यूब पर, ठीक वैसे डालता रहूंगा, कोई चेंज नहीं आएगा। जितने लेक्चर मेरे ऐप में होंगे, जितने नोट्स मेरे ऐप में होंगे, उतने लेक्चर और नोट्स आपको यूट्यूब पर भी मिलेगा। बट क्या चीज आपको यूट्यूब पर नहीं मिलेगी, वो चीज है वन मार्क्स क्वेश्चन की प्रैक्टिस, जो वन मार्क्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे। ठीक है ना, वन मार्क्स क्वेश्चन में बेसिकली तुम्हारे पास क्या आते हैं, एमसीक्यू और फिल इन द ब्लैंक्स। ठीक है ना, ये तुम्हारे अब नए जो पैटर्न है उसमें नया एग्जाम पैटर्न है, ठीक है ना, उसमें एमसीक्यू और फिल इन द ब्लैंक्स आ रहे हैं, दोनों मिलाकर के दस नंबर के ये आते हैं, दस नंबर के ये आते हैं। ठीक है, प्लस टू मार्क्स क्वेश्चन, यानी कि आप इतना सारा पढ़ेंगे, यहां वो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दूंगा मैं two marks, three marks, five marks की, अगर केवल आप उतना ही पढ़ लेंगे तो पास तो गारंटी हो जाएंगे। ठीक है, और हाँ, जब डिटेल नॉलेज चाहिए होगी, ठीक है, तो उसके लिए पूरा लेक्चर पढ़ेंगे भी और समझेंगे भी आप लोग, मैं तो पढ़ा ही रहा हूं। ठीक है, और जिस बच्चे को केवल पास होना है वो केवल मेरा क्या करेगा, इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेगा। लाइव क्लास होगी। अब मान लो मैं ये यूट्यूब पर लेक्चर को पढ़ा दिया है, अब वो कहीं कुछ तुम्हारा डाउट फंस गया है, ठीक है, तो वो कैसे कवर होगा वो, तो उसके लिए क्या होगा, लाइव क्लास होंगी। डाउट्स के लिए मैं आया करूंगा लाइव क्लास, जो कि अभी स्टार्ट ऑलरेडी हो चुकी है, बच्चे डाउट्स पूछ रहे हैं और क्लास चल रही है। सबसे बच्चा बच्चों बड़ी चीज जो होने वाली है एमसीक्यू टेस्ट की प्रैक्टिस। ये तो चलो एक बार को ठीक है, एमसीक्यू क्वेश्चंस, एमसीक्यू क्वेश्चंस की इतनी सारी प्रैक्टिस होने वाली है। हर लेक्चर से पंद्रह बीस क्वेश्चन, फिर पूरे चैप्टर से मिला करके सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन हो जाया करेंगे, जो कि तुम्हारे d pharm और सबसे इंपॉर्टेंट एग्जिट एग्जाम के ऊपर बेस्ड होने वाले हैं एमसीक्यू क्वेश्चन। अब देखो समस्या क्या है, ये एमसीक्यू क्वेश्चंस का टेस्ट हम लोग कहां नहीं ले सकते, यूट्यूब पर नहीं ले सकते। अब यूट्यूब पे क्या होगा मैं बताता हूं। ऐसे मैं चल रहा हूं, क्वेश्चन लिखा होगा, चार ऑप्शन लिखे होगा, मैं बोलूंगा बच्चों ये क्वेश्चन है, ये चार ऑप्शन है, इसका आंसर ये है। मजा नहीं आएगा ऐसे, ठीक है ना। मजा कैसे आएगा, क्वेश्चन सामने होगा, तुम पढ़ोगे और तुम आंसर क्लिक करोगे, पढ़ करके सोच करके, वो मजा आएगा, उससे प्रैक्टिस होती है असली, ठीक है ना। तो ये सबसे बड़ा पार्ट आपको मिलने वाला है।
फिल इन द ब्लैंक्स के बारे में बात कर ही चुका हूं। Routine test for D pharm and exit exam, only 40% marks चाहिए, सबको पता है। 100 में से सबको कितना चाहिए, 40 नंबर में पास हो जाओगे, ठीक है ना। तो रूटीन टेस्ट, रूटीन टेस्ट का क्या मतलब है, मान लो चैप्टर 1 किसी सब्जेक्ट का खत्म हुआ, उसका टेस्ट हो जाएगा, फिर चैप्टर 2 खत्म हुआ, उसका टेस्ट हो जाएगा, फिर कंबाइंड टेस्ट होगा एक, किसका, chapter number 1 plus chapter number 2 का, फिर चैप्टर 3 मान लो खत्म हो गया, फिर उसके बाद एक कंबाइंड टेस्ट होगा 1 प्लस 2 प्लस 3, इस तरह से चलता रहेगा चलता रहेगा। एक टाइम वो आएगा 1 प्लस 2 प्लस 3, मान लो 13 चैप्टर है तो कंबाइंड टेस्ट हो रहे हैं। ये जो टेस्ट अगर बच्चा कोई मन से देता है, बहुत अच्छे मन से, तो मोर देन 95% उसका कहीं नहीं गया। और अगर बेमन से भी दे रहा है 20-30% तैयारी करके भी, तो 40% यानी कि 40 नंबर लाना, फिर उसके लिए फाइनल एग्जाम में बहुत आसान हो जाएगा। और सबसे बड़ी बात बेटा, जो पढ़ाई होगी ना हमारा, इस एग्जाम को टारगेट करके होगी, ठीक है ना। जो सब्जेक्ट तुम्हारे एग्जिट एग्जाम में आएंगे उसको टारगेट करके पढ़ाई होगी, यानी कि जब थ्योरी पढ़ोगे या क्वेश्चन अच्छे से कर ले जाओगे तो एमसीक्यू तो बहुत आराम से कर ले जाओगे, और एमसीक्यू जब बहुत आराम से कर ले जाओगे तो एग्जिट एग्जाम बहुत आराम से क्लियर कर ले जाओगे। बात समझ में आ रही है? और फीस बिल्कुल मिनिमल है, ग्यारह सौ रुपए पूरे साल के लिए सभी सब्जेक्ट्स की। फर्स्ट ईयर पूरा साल सभी सब्जेक्ट ग्यारह सौ रुपए, सेकेंड ईयर पूरा साल सभी सब्जेक्ट फिर से ग्यारह सौ रुपए, यानी कि एक साल की फीस आपकी ग्यारह सौ रुपए पड़ रही है। इस फीस को अगर आप अपनी कॉलेज फीस से कंपेयर करोगे तो ना के बराबर है, महीने का तुम्हारा बानवे रुपए समथिंग पड़ता है जाकर के। इससे सस्ता, चीप और बेस्ट चीज आपको नहीं मिलने वाली है। उसके बाद भी अगर कोई क्वेरी है, कोई चीज समझ में नहीं आ रही है ऐप को लेकर के, ठीक है, या कुछ बच्चों को यह दिक्कत है, नोट्स का लिंक जो डिस्क्रिप्शन में दिया रहता है लेक्चर के, यूट्यूब के सभी लेक्चर, मेरा कोई लेक्चर ऐसा यूट्यूब पे नहीं है जिसमें मैंने नोट्स नहीं दिया है, ठीक है। जिन बच्चों को नहीं पता, डिस्क्रिप्शन से निकालना नहीं आता है, मुझे कॉल कर लें या किसी अपने दोस्तों से पूछ लें, ठीक है। उसके बाद भी कोई दिक्कत है तो बेझिझक बिना हिचकिचाए मुझे कॉल करें, डाउट क्लियर करें इस चीज को लेकर के, सर कैसे क्या है, ठीक है, मैं तुम लोगों को वो चीज बता दूंगा। क्लियर है, बात समझ में आ गई? और सबसे बड़ी चीज, ये सब करने के लिए क्या करना पड़ेगा? यस, रिवीजन। बिना रिवीजन के आप ये सारी चीजें नहीं कर पाओगे, यानी कि पढ़ना पड़ेगा, है ना। तो रिवीजन जरूर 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 करना। मैं हमेशा कहता हूं रिवीजन ही है सिलेक्शन। रिवीजन करोगे तो लाइफ में हर एक चीज में अचीव पा लोगे, हर एक चीज आपको अचीव हो जाएगी, ठीक है ना। तो क्या करते रहो, रिवाइज करते रहो और पढ़ते रहो। All the best.